हेलो फ्रेंड स्वागत है आप से भी का अपनी चैनल आस्क बुड में है तो बाबु आज का क्लास बहुत ज्यादा खास होने वाला है बहुत ज्यादा कमाल का होने वाला है क्योंकि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बाबु आज पढ़ने वाले हैं हम लोग क्लास 12 का फ सभी बच्चे बता दीजे एक बार कि आप लोग कैसे हैं आपकी तैयारी कैसे चले हैं और एक बार आप लोग सभी बच्चे इस बीडियो को सेयर कर दीजें क्योंकि यहाँ दीगे नुमेरिकल से बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो डर जाते हैं लेकिन आप लोग का आज डर खतम होने वाला तो आप सुभी 6, 6 हैं जल्दी से जल्दी लाइव आजये और एक बार share कीजिए क्योंकि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं तो बाबु यहाँ यहाँ पर ध्यान दिजेगा आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं जिनको भी यहाँ पे समझ में नहीं आता है नुमेरिकल्स एक बार कलास कीजिए, बहुत ही ज़्यादा बहतरीन तरीके से समझाने की कोशिस करेंगे, और आपको पूरा समझ में भी आएगा, पूरा 110 परसेंट गरांटी है बाबू कि आपको पूरा समझ में आएगा, तो सभ भी बच्चे एकदम रेडी हो जाइए, अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, सीख लोग कि कैसे नुमेरिकल्स बनाया जाता है, नुमेरिकल्स बहुत डर लगता है, लेकिन आज डर खतम हो जाएगा, खास करके कमजूड जो छात लिजे ताकि जब भी लाइब क्लास और नॉटिफिकेशन आपके पहुंचता रहे साथ में आप लोग लाइक नहीं किए फटा फट लाइक कर दीजे जितने भी इस्टुटेंट लाइक नहीं किए फटा फट लाइक कर दीजे वाटसप ग्रूप में नहीं जुड़ें यहां पर देख लिजे हम अपना वाटसप नमबर लिख देते हैं 91, 35, 75, 20, 24 आप इसमें मैसेज करके बोलिए सर हमको ग्रूप में जोड़ दीजे हम आपको ग्रूप में जोड़ देंगे तो सभी बच्चे रेडी हैं सभी बच्चे बता दीजे रेडी हैं तो चलिए बाबू ए यह जो फीगर होगा वो आप लोग देखे होंगे कितने बच्चे इसको सॉल्व भी कर लिया होंगे लेगिन चलिए हम इसको सॉल्व करने का सही तरीका बताएंगे एकदम मज़ा आएगा आपको बनाने में बिलकुल मज़ा आने वाला है आपको 110 परसेंट इसको बनाने मे सारा previous year यहां आप देखे नुमेरिकल है जिसको solve करा रहा है तो चलिए इसको हम बनाने की कोशिस करते हैं बहुत अच्छी तरीके से समझाने की भी कोशिस करेंगे तो जितने भी छात रहें एक बार यहां पर सभी बच्चे क्या कर दिजे एक बार share कर दिजे क्योंकि यहां पर भी हम बना रहें इसका क्या figure बना रहें ताकि आपको और अच्छे से यहां पर समझ में आ सके यहां पर बाबु हम इसका figure बना दे रहें ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ सके क्या बबू पूरा बहुत ही अच्छी से समझ में आ चाग है क्यूंकि ये जो प्रश्ण जब आप से पूछे एक्जाम में तो आप लोग इसको फटाक से बना लें देखिए यहाँ पर ऐसे ही कुछ ये चितर है और ये फिगर आप लोगों ने देखा होगा कहीं न कहीं कहीं न कहीं इसको सभी इस्टुडेंटों ने देखा होगा तो चलिए इसका सही बनाने का तरीका हम बताएंगे देखिए क्या है यहाँ पहला है यहाँ देखिए चार म मिवेफ दिया हुआ है यहाँ पे भी इसका विमान क्या है बबू चार मिवेफ दिया हुआ है यहाँ पे क्या दिया है कितना दिया है बबू दो मिवेफ यानि दो माइक्रो फेराडे यहाँ पे फिर यहाँ पे देखिए चार मिवेफ यानि चार माइक्रो फेराडे और सबसे पहले इसका उपर वाला यहां पर देखिएगा इसको इसी परकार बनाया जता है बाबू यहां पर देज़ेगा इस परकार है पहला क्या मोल रहा है A और B के बीच के तुले धारता यानि A है यहाँ आप देखे हैं यह A है और यह B है इसके बीच के तुले धारता यहाँ पे C दिया हुआ तो यानि इसके तुले धारता निकालना है तीनों का यानि आप देखें A से लेकर B तक का तुले धारता निकालना है चार माइक्रो फैराडे इतना आप लोगो समझ में आ गया अब देखिए यहाँ पे इसको हम लोग अगर यह दोनों है इसको पकड़के और इसको पकड़के सीधा कर दें यानि आप देखिए दोनों पैर को इसको लमड़ा देंगे तो यह कैसा हमारा दिखाई देगा ऐसा द दिखाई देगा ऐसे दिखाई देगा यानि यह कि यह पॉइंट बन जाएगा और यह कि यह पॉइंट बन जाएगा तो यहाँ तक आपको किलियर है तो देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है यहाँ पे हमारा मान दे रखा है चार माइक्रो फैराडे और इसका भी मान कितन 1 by C is equal to क्या होता है 1 by C1 plus 1 by C2 और यहाँ पे dot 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 1 by Cn यानि अनन्त तक होता है यह होता है हमारा formula तो देखे इसको solve कैसे करना है बाबु यहाँ पे देख लिजे सबसे पहले लिखिएगा 1 by C is equal to यहाँ आप देखे यह क्या हो गया हमारा देखे यह जो हो गया हम इसको माल लेते है C1 और इसको माल लेते है C2 यहाँ पे देख लिजे तो first क्या हो गया first हमारा हो गया 4 micro faraday यानि 1 by 4 देखे C1 का माल कितना है 4 दिया है प्लस है तो plus एक है तो एक बाटा में C2 का भी माल कितना दे रखा है बाबु तो C2 का भी माड़ दे रखाए 4 माइक्रो फैराडे अब इसको solve करेंगे वावो तो यहाँ पे देख लिजेगा अब इसको solve किजेगा तो क्या होगा 1 बटा C is equal to क्या निकल के आएगा तो यहाँ आप देखे 4 4 की लगू तो हम 4 अब यहाँ पे क्या हो जाएगा 1 प्लस 1 यानि यहाँ पे हमारा हो जाएगा 2 बटा 4 अब इसको कटाएंगे तो हो जाएगा हमारा क्या निकलेगा यहाँ पे दू एकम दू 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 नी चार यानि एक बटा 2 हमारा यहाँ पे राइट निकल के आ गया किसका मान तो यह निकल के आ गया एक बटा सी का मान क्या निकल के आ गया एक बटा 4 यहाँ बटा सोरी दो कट गया है तो क्या होगा एक बटा दो निकल के आ गया कट गया है ना तो कट गया है तो यहाँ बटा दो निकल के आ गया अब यहाँ आप देखिए अब तिर्चा तिर्ची इसका गुणा करेंगे तो हमारा सी का मान कितना निकल जाएगा या निकल जाएगा यानि कहने का मतलब ये है यहाँ पर समझझेивать कि यह जो इतना उपर वाला है देखिये, यह जो इतना उपर वाला है यह इसका मान हम लोग निकाल लेए और इसका मान क्या आ गया बभु? इसका मान आया 2μF आ गया यहाँ तक आपको समझ में आ गया अब यहाँ आप देखिए इसका मान कितना निकल गया है बभू तो यहाँ पे इसका यानि यह जो उपर वाला पोसड है इसका मान हम निकाले है आ गया है कितना तो C is equal to क्या आ गया है तो 2 यहाँ पे क्या आ गया है 1 by C is equal to क्या होता है 1 by C1 plus 1 by C2 dot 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 1 by C1 अब यहाँ आप दीए C1 का मान बढ़ दीजे C2 का मान बढ़ दीजे simply बटा का जोड बना दीजे बटा का जोड बनाईएगा C का मान निकालेगा आपका 2 आ जाएगा तो यहाँ पे हम लिख दिये हैं कि उपर का मान आ गया है हमारा 2 micro faraday अब इसको हम यहाँ पी क्या करते हैं मिटा देते हैं क्या करेंगे बबू इसको simply मिटा देंगे क्योंकि उपर वाला हमारा काम हो गया अब बचा है नीचे वाला काम करना नीचे वाला भी काम बहुत ही असानी से हम लोग कर देंगे चली यहाँ तक तो हो गया अब देखिए यहाँ पी क्या है अब उपर का तो मान हम लोग 2 निकल दिया तो अब यह कैसा दिखेगा तो यह पाबू ऐसा दिखेगा देखी एसा दिखेगा और यहाँ दिखे नीचे है और यहाँ देखे यहाँ पे भी एक लगा हुआ है और यहाँ देखे आएगा तो यह ऐसे दिखेगा अब यह ऐसे दिखेगा क्योंकि हम लोग इसको बना के क्या कर दिए एक बना दिए है और इसका मान कितना निकाल दिए है तो दो माइक्रो फैराडे निकाल दिए है बाबू इसका जो मान हम निकाले हैं दो माइक्रो फेराडे और दोनों को बिना के एक बना दी है तो एक तो ऐसे ही न रहेगा तो यह उपर वाला कमान दो निकाल दी है और यह बीच वाला कमान कितना दे रखा है दो दे रखा है तो फिर यहाँ पे भी यह क्या बावु दो मीवेफ है यानि माइक्रो फेराडे है अब यहाँ पे दो माईगरो फेराडे इसका है और यहाँ पे तो कितना है बाबु चार है और यहाँ पे भी चार है तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग इसको जोड़ते हैं यानि इसको इसको पैरवा को काट देते हैं सिर्फ यहाँ पे इसके सरीर को जोड़ेंगे अभी इसको अभी नहीं जोड़ेंगे अभी जोड़ेंगे इसको ये दोनों को तो देखे इसको जोड़ेंगे तो ये कैसे जोड़ेंगे ये क्या है ये है समनांतर करम में है किसमें है बाबो वो जो था वो था बाबो इसके दोनों पैरों को जब हम सीधा किये थे तो ऐसे सी लिड़ी करम में सीधा हुआ था और यह क्या है हमारा समनांतर करम में है तो समनांतर करम के लिए फर्मूला क्या होता है तो C is called to क्या होता है C1 plus C2 dot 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 Cn होता है यह आप लोग याद रखिएगा तो यहाँ पर देख लिजे C is called to क्या हो गया यह हम माल लिए C1 और यह माल क्या 2 और C2 का मान है 2 तो मिला कि क्या हो जाएगा 4 और कितना माइक्रो फेराडे है तो माइक्रो फेराडे लिख देंगे यानि हमारा अब इतना तक का मान आ गया बाबू क्या 4 माइक्रो फेराडे याद यहाँ आप देखिए यहाँ तक आप लोग समझ गए कि इतना तक का मान आ गया हमारा चार माइक्रो फेराड है क्योंकि यह क्या था बाबू यह था हमारा समनांतर करम में तो समनांतर करम के लिए फर्मूला होता है यहा पे लिए हमारा क्या निकल के आगया तो यहा तक कमान निकल के आगया फिर से हमारा चार माइक्रो फेराड है अब यहा तक हम लोग सूल्व कर दिये तो अब हमारा फिगर कर दिये है कैसा दिखेगा ये ध्यान देजेगा अब यहां आप दिखेए इसके तनों यहां दिखेए इसके बीच वाले पार्ट का भी हम लोग निकाल दिए उपर का पहले निकाले फिर ये बीच वाले पार्ट का भी निकाल दिए तब देखेए अब हमारा चितर कैसा दिखेगा अब यहाँ पर देख लिजे अगर इसका निकाल दिये तो हमारा यानि एक बचा है एर इसका अमान कितना है निकल के लाएं है बबू तो चार माइक्रो फैराडे निकल के लाएं है यहाँ तक देख लिजे अब क्या बचा है बबू तो अब बचा है यहाँ पर देख लिजे ऐसे ह कैसे दिखेगा बाबू ऐसे दिखेगा, तो अब दिख्गे ऐसे दिखेगा, तो इसकी फिर हम क्या करेंगे, दोनों पेरो को लमड़ा देंगे, तो ये ऐसे दिखेने लगेगा, यानि हम इसके फिर इसको और इसको धग के खीच देंगे जबर जास्ती तो यह ऐसे नहीं हो जाएगा सीधा इसको फिर खीचेंगे तो यह ऐसे हो जाएगा कि नहीं जब ऐसे हो जाएगा तो यहाँ देखें चार माइक्रो फैराडे हम निकाल दी है उपर का मान इतना उपर का मान चार माइक्रो फेराडे, फिर हमको यहाँ पर चार मीवेफ दे रखा है, कितना चार माइक्रो फेराडे यहाँ दे रखा है, अब यहाँ आप देखें, यहाँ पर भर देंगे, क्या है यहाँ पर, देखें, यहाँ पर भी इसका विमान चार मीवेफ है, यह स्रेडिक रम के लिए फर्मूला क्या होता है 1 बटा C is equal to क्या होता है 1 बटा C1 पलास 1 बटा C2 पलास 1 बटा C3 डॉट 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 1 बटा क्या हो जाएगा हमारा Cn हो जाएगा यहां तक आपको पूरा समझ में आ गया आया बबु यहां तक पूरा समझ में अब यहां पे देख लिजी यह C1 है C2 है C3 है और तीनों का मान 4-4 है तो यहां पे भर देंगे 1 बटा C1 का मान 4 पलास है तो पलास 1 बटा C2 का मान 4 पलास है तो पलास 1 बटा C3 का मान 4 पलास है तो पलास अब यहाँ पे इसका लगूतम निकालेंगे तो क्या होगा हमारा चार हो जाएगा अब यहाँ पे इसको जोड़िएगा तो यह क्या होगा यह देखिए तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा तीन बटी के चार अब इसको कैंची गुड़ा करेंगे तो क्या हो जाएगा उल्टा ह हो जाएगा यानी हमारा सी का मैंना निCal के क्या आजएगा तो चार वटटा देखिए जब इसका कैसी गूड़ा करेंगे यहाँ पर क्रॉस âte क्रोंपर टिप्लाई करेंगे तो इह पर निचे हमारा इसका आंसर निकल तो देखिए चार बटा तीन इसका fully right answer हो जाएगा समझ में आया के नहीं यह बताईए ऐसा figure दिखेगा तो आप लोग solve कर लिजेगा के नहीं सबसे पहले ही बताईए आपको पूरा समझ में आया के नहीं आया यह बताईए सभी बच्चे बताईए और आया तो फटाक फटाक like ठोकिए बबबू like ठोकिए क्योंकि इतना बहतरीन तरीके से आपको समझाए हैं कि ऐसा question आपको यहाँ पे देख लिजे कभी नहीं भूलने वाले हैं चलिए यहाँ तक आपको पूरा समझ में आ गया होगा और ऐसे ही question बबू एक्जामों में आता है तो देखिए सबसे पहले सीरे का मान निकाले चलिए सबसे पहले बबू इस सीरे का मान निकाले तो इस सीरे का मान आ गया दो फिर इसको निकाले तो इसको निकाले तो इसका मान आ गया चार और फिर तीनों को जोड़ दिए तो हम लोग ट्राई किजिए बनाने का, अब चलिए दूसरे नमबर कोस्चन पर आते हैं, दूसरा नमबर कोस्चन हैं, देखिए यहाँ पर फिर वहीं कोस्चन है, लेकिन यह सभी पूछा गया प्रश्ण है, पूछा गया है बावू, पहले तो आप लोग अपने से ट्राई किजिए कि इसको बनाया जाए सबसे पहले अपने से ट्राई किजिए कि आप लोग इसको बनाएं, दिखे, यहां पे क्या लिखा, यह तथा बीच के तुले धारता को निकाले, यानि इसके तुले धारता को हमको क्या करना है बाबु, निकाल देना है, यह और भी, साफ दिख रहा है बाबु, फिगर बताई जो,abile जो यहां पे देख लिजे, सॉरी यहाँ पर देख लिज़े इसका यहाँ पर धारता निकालना है तो यहाँ पर क्या होगा ऐसे है और क्या दे रखाए बबू यहाँ पर फाटा फट समझ लिज़े यह बहुत ही असान है बिल्कुल सभी कुस्चन आपको नुमेरिकल आसान लगेगा बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है आगे चलिए और बैतरीन बैतरीन नुमेरिकल से फिजिक्स का जिसका पढ़ना आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है तो सभी बच्ची यहाँ पर पढ़ेंगे बहुत ही बैतरीन तरीके से यहाँ देख लिए इसका मान केतना दे रखाया है संपव्ल से दिख रहे कि ये समनान्तर करम सयोजन है ये वाला क्या है बावु ये हमारा समनांतर करम सहयोजन में है सबसे पहले बिना किसी देरी का समनांतर करम सहयोजन का फर्मूला लिखिएगा कि C is equal to क्या होता है तो C1 plus C2 dot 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 cn होता है यानि infinite होता है अब देखिए यहाँ पे C1 का मानी क्या है इसको मान लेजे C1 और इसको मान लेजे C2 अब क्या होगा बावु यहाँ पे अब क्या होगा तो यहाँ देखिए C is equal to क्या हो जाएगा C1 का मान है कितना 3, 3μF और पलस C2 का मान कितना है 4 अब जोड़िएगा कितना हो जाएगा बावु 7μF हमारा निकल के आएगा कितना तो यहाँ पे हो जाएगा 3, sorry 2 दिया है ना यहाँ पे देखिए यहाँ पे साइस से समझझञे अब यहाँ देखिए C मान गल्दी भरती यहाँ दीखिए 3μF तो यहाँ पे क्या होगा 3μF तो यहाँ पे 3, plus C2 का मान कितना दे रखा है 2 अब यह मिलके क्या हो जाएगा बबो हमारा C का मान क्या निकल जाएगा तो यहाँ पे हमारा निकल जाएगा पांच और यहाँ आप दीखें माइक्रो फैराडे लगा दीजेगा यानि यहाँ पे इन दोनों का मान निकल के आ गया हमारा क्या पांच माइक्रो फैराडे तो अब यहाँ आप दिखिए इसका जो हम लोग मान निकाले हैं कितना निकाले हैं तो पांच माइक्रो फैराडे निकाले हैं और इसका मान चार दे रखा हैं तो अब यह कौम से सिरेडी में यहाँ आप दिखिए अब यह किस ववस्था में आ गया तो अब यह आ गया हमारा स्रे स्रेडी करम में है तो इसको आसे जोडना पड़ेगा स्रेडी करम का सुतर क्या होता है 1 by C1 सबस्क्राइब सबते में बराबर यहां सबसे पहले से लिख दिजेगा बराबर यह तो बराबर है अब देखिए यहाँ पे इसका क्या होगा अब निकालिएगा यहाँ पे इसका बटा का जूर तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बीस हो जाएगा अब देखिए क्या होगा यहाँ पाँच का पाड़ा बीस आले पढ़िएगा कितना बार पांच होगा तो यहाँ आप सबी बच्चे जवाब दीजें यहाँ पे कितना हो जाएगा 20 बटा 9 यानि यहाँ पे देख लिजें अभी अभी काम बाकी है यह अभी मत सुचिए कि सही हो गया ऐसे कुछ सही नहीं हुआ है देखें यहाँ पे जब हम मान निकालें तो 59 बटा 20 आ गया और यह किस का मान आया है तो यहाँ पे देखें एक बटा सी का मान आया है कितना बाबु यहाँ आप देखें नो बटा 20 आया है हमको क्या धग निकालना है तो हमको सी का मान निकालना है तो तिरचा तिरची गूड़ा कोईची गूड़ा करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा तो सी का मान आ जाएग क्या बाबू 20 बटा no यानी हमारा यहीं आंसर यहां क्या होगा बाबू निकल के सामने आएगा तो कहां पे है बाबू तो यहां पे देख लिजे द्यहां पे दिख रहा है आपको यह option में तो हमारा क्या होगा 20 बटा no right answer हो जाएगा समझ में आया स्रेंडी करम समनांतर करम यहां पे समझे पूरा समझ में आएगा देखे जैसे यह आप बाइप सी इसकाल टू लिए इस से देखिए 1 by C देखिए यहाँ पर 1 by C is equal to क्या होता है 1 बटा C 1 plus 1 बटा C 2 यहाँ पर जोड़ दीजिए 1 बटा C एक कमांड दे रहे हैं 5 दूसरा का 1 बटा 4 निकालिएगा कितना होगा बाबु यह निकालिएगा तो हो जाएगा हमारा 9 बटा 20 अभी स्कूल्टा कर दीजिए 20 बटा 9 यानि इसका राइट असर रगया बिल्कुल असान प्रस्ट है इसी परकार से आपको इसको solve करना है समझ में आया जल्दी से जल्दी बताइए चलिए यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा अब यहाँ पर आते हैं तिन नमर कुश्चन पर यह थोड़ा डिफरेंट कुश्चन है जल्दी से जल्दी यहाँ पर सभी बच्चे कॉपी पेन लेके बैठी हैं बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा बहुत ज़्यादा बाबु यहाँ पर देखिए मज़ा आने वाला है सभी ये स्टुडेंट इसका जवाब देंगे यहाँ पर देख लिजे कॉश्चन है कि 20 सेंटिमीटर और माइनस 40 सेंटिमीटर फोकस दूरी वाले दो उत्तर लेंज की संयोग से बने सम्तुले लेंज की छामता क्या होगी क्या पुछा गया है यहाँ पे दो question पुछा गया है देखिए यहाँ पे कि 20 cm और minus 40 cm की focus दूर वाले lens का संयोग से बना सम्तुले lens की छमता तो पहले इसका यहाँ आप देखिए focus दूरी तो निकालना पड़ेगा ना तो यहाँ पे दिख लिजे क्या दिया है याँ पे दिया है याँ पहला focus दूरी 20 और दूसरा यहाँ आप दिखिए f2 कितना दे रखा है बभू f2 हमारा दे रखा है minus 40 अब यहाँ आप दिखिए focus दूरी हमको निकालना है formula आपको याद होना जिया और यहाँ होता है आपको यहाँ होता है और इसी पे रख दीजिए तो हमको पहले focus दूरी निकालना है ना बभू तो हमको focus दूरी कैसा निकालना है? 1 by a physical 2 क्या हो गया? तो हमारा हो गया, क्या दे रखाए? 1 बाटा पहले दे रखाए 20 और यहां पिलास है तो पलास, फिर minus है minus यहां पर क्या दे रखाए? 1 बाटा यहां दे चालिस दे रखाए यहां पर हो जाएगा ऐसे अब इसको आप लोगो solve कीजिएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 बर्टा F is equal to यहाँ देखे इसके बदले लिख रहे हैं यहाँ पर पाड़ के आप लिख रहे हैं 1 बर्टा F is equal to क्या हो जाएगा बाभू हमारा तो हो जाएगा 1 बर्टा 20 माइनस का एक बटा यहाँ देखे चालिस अब यहाँ देखे इसका LCM निकाल देजे तो LCM निकाल लिएगा यहाँ पर देखे हम यहाँ पर नीचे निकाल रहे हैं LCM इसका तो यहाँ पर देख लिए एक बटा F निकाल लिएगा यहाँ पर LCM 40 20 का लगूतम 40 अब यहाँ पर 20 का पड़ा कितना बार पढ़िएगा 40 हैगा 2 बार तो यहाँ पर हो जाएगा 2 अब लॉस यहाँ पर हो जाएगा 1 यानि यह हमारा क्या हो गया बाबो हमारा निकल के आ गया कितना तो यहाँ पर देख लिए यहाँ पर देखिए, माइनस है तो यहाँ पर माइनस लेगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ से फिर से समझीए, यहाँ पर देखिए, एक बटा F है तो F, यहाँ पर देख लिजे क्या है, यहाँ पर इसका लसा निकलेगा 40, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हो जाएगा 2 माइ निकल के आ गया, 40 निकल के आ गया, और यह हमारा क्या निकल के आ गया, तो 20 cm और 40 cm का focus दूरी हमको सन निकल गया, मतलब संयूंग तो यहाँ पर निकला आ ए, वो हम लोग क्या कर दिये, निकाल दिये, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया, सिर्फ formula बिठ़ाई है और इसका बटापागा जोड़ बना दिए हमारा क्या निकल के आगया एब बराबर बबू यहाँ दिखी है इसका focus दूरी निकल के आगया कितना 40 अब इसका हमको क्या निकलना है भबू च्षमता निकलना है तो बाबु छमता क्या निकलेगा, कैसे निकलेगा, तो सबसे पहले याद रखेगा छमता का सुद्र क्या होता है, यह आप दे कि क्या निकालना है बाबु हमको चमता बराबर याद रखेगा चमता बराबर क्या होता है ये एक बार कोमेंट किजिए सबी बच्चे जवाब दिजिए कि चमता बराबर क्या होता है तो बाबु चमता बराबर याद रखेगा एक बटा एफ होता है छामता बराबर एक बटा एफ होता है और यह किस में दिया है सेंटी मीटर में दिया है तो इसका किस में निकला है सेंटी मीटर में निकला है और यह वन बाई एफ किस के लिए होता है तो सेंटी मीटर के लिए होता है तो मीटर के लिए हमको क्या करना पड़ेगा उपर में सो से गुणा करना पड़ेगा तो यह क्या करेंगे उपर इसको गुणा कर देंगे तो यहां तक आपको पूरा समझ में आ गया होगा तो अब यहां पर दीखिए इसको यहां पर क्या निकालना है सुरू से अब बटा एक एक है तो यहां पर देखिए तो यहां पर देखिए कैसे निकालेंगे हम लोग तो यहां पर देखिए चामता बटा एक लिखिए अचाहिए एक मिटा दीजे तो हमको छमता ही न निकालना है तो छमता निकालना है तो इसको कटाईएगा तो यह कट ज जाएगा चार दूनी आड अज यहाँ आप देखिए दू पाचे दोसी यहाँ दीखिए यानि दू दसमलोग पांच हमारा छमता इसका निकल जाएगा तो यहाँ आप दीख लेज़े दोनों इसका निकल गया छमता बराबर 2.5 तो यह ऐसे कुष्टन है इसको आप लोग एस से स्वल्व कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीका बिल्कुल देखिए आपको 20 cm फोकस दूरी दे रखा है और चमता हमारा मेटर में होता है तो उपर में 100 से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा 100 बटा F हो जाएगा चमता आप लोग निकाल दीजें यहां पर कटा दीजें दूदसमलब 5 यहां पर का होगा इसका राइट आंसर हो जागा बाबू समझ में आ गया तो जल्दी से बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बिल्कुल आपको मज़ा आने वाला है बिल्कुल मज़ा आने वाला है बिल्कुल टेंशन मेरे प्यारे भी द्यारतियो ना लीजिए चलिए इसको ट्राई किजिए बनाने का सेम टूसे में इसको ट्राई किजिए बनाने का इसको ट्राई कि तो देखिए फोकस दूरी इसका निकालना कैसे निकलेगा पहला फोकस दूरी हमको क्या रखा है यहाँ दीए 20 cm माइनस 30 cm और 60 cm और एक दूसरे से 60 है तो स्वायोजन की फोकस दूरी ज्याद करनी है फोकस दूरी के लिए याद रखेगा 1 by F is equal to 1 by F1 plus 1 by F2 plus 1 by F3 dot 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 1 by F1 दिखते नहीं है तो यहाँ दीए फोकस दूरी निकालना है फोकस दूरी का सुत्र क्या होता है सबको पता है 1 by F is equal to क्या होता है 1 by F1 plus 1 by F2 plus इसमें 3 फोकस दूरी है तो 3 को लिखेंगे 1 by F3 dot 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 1 by Fn यादि आप दिखें infinite तक हो गया अब इसमें हमको क्या करना है भर देना है सिर्फ मान भरना कैसे है देखिए आप है पहले तो लिख दीजेगा 1 by F इस ग्लटू दे दिजेगा बराब़र दे दिजेगा 1 है तो F1 का मान कितना दे रखा है देखिए 20 दे रखा है F1 का मान 20 F2 का मान 30 plus दिजेए मैंनस 30 है तो मैनस plus plus एम मैनस मिला क्या हो जाएगा मैनस मैनस एक बटा क्या हो हमारा 30 हो जाएगा यहां तक आपको पूरा समझ में आ गया अब यहां पर देख लिए इसका LCM हो जाएगा साथ 20 का पाड़ा कितना बार पड़िएगा साथ हैगा बाबू तो यहां पर देखिए क्या हो जाएगा तो चार में से दू गया बाबू क्या हो जाएगा दू बटा यहां पर हो जाएगा हमारा दू बटा साथ हो गया यानि एक बटा यहां आप देखिए थीश हो गया एक बटा थीजो गया हो गया के नहीं बाबू अब इसका यहां बढ़ा खिए फ करने तो यहां पर हमान हमारा क्या निकल के आ यहां तो 30 बटा एक यानि हमारा फोकस दूरी किन्दा निकल गया गया 30 निकल गया गया यहां तक आपको पूरा किलियर हो गया होगा सभी बच्चे बताईए किलियर हुआ की नहीं वह थोड़ा सा बबु सर्दी हो गया इसलिए थोड़ा सा यहां पर चिक चा का रहा उसके लिए सौरी यहां आप दिखिये लिजे तीन लेंज जिनकी फोकस दूरी 20,альная —30, निसका फोकस दूरी आपको गयार करना है तो फोकस दूरी के लिए सुत्र होता है सुत्र में भर दिजे हैं यहाँ पे 1 by a physical 2, 1 बटा F1 20, 1 बटा यहाँ आप देखिए, 1 यहाँ आप देखिए, minus में है और plus में है, तो minus plus minus, minus 1 बटा 30, plus क्या हो जाएगा, 1 बटा यहाँ पे 60 हो जाएगा, अब लगुतम निकालिएगा, 60 होगा, अब यहाँ पे देखिए, 20 का पाड़ा 3 बड़ पड़िएगा, 60 हैगा, उपर में 3 से गुड़ा 3, minus 1 तो minus, 30 का पाड़ा कुतना बड़ पड़िएगा, 60 हैगा, 2 बार, तो 2 से गुड़ा, यहाँ पे देखिए, minus 2, अब यहाँ आप देखिए, plus 1 हो जाएगा, यह तो बटा का जोड़ी, यह कोई भी निकाल लेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 बटा साथ, यहाँ यहाँ पे देखिए, 30 सिसका क्या हो गया, 30 सिसका निकल गया, फोकस दूरी आगया, और नहीं फोकस दूरी पूछा है, छमता नहीं पूछा है, तो यह आप लोग बिल्कुल समझ गए होंगे, अराम से सॉल्व कर लिए, अगला कोश्चन देखिए तो, अगला जो कोश्चन यहाँ आप देखिए, यह कोश्चन बहुत ज़्यादा मत पूने, बहुत ज़्यादा बार आपकी एक्जाम में बावु आया भी हुआ प्रस्णे, यह आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पर देखिए, इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, कि किसी माध्यम की ध्वनी का विग दे रखा है, किसी माध्यम का ध्वनी का विग दे रखा है, 330 मीटर प्रती सेकेंड, एवं तरंग देर्द यहाँ देखिए, 1.0 मीटर दे रखा है, तो अब आप वर्तित तरंग की आवरीती पूछाए मीटर में तो इसको कैसे सोल्व किया जाएगा यहाँ पर आप लोग समझ लेजिए बिल्कुल आपको समझ में आने वाला है सभी सभी स्टुडेंटों को समझ में आएगा आप लोग सिर्फ समझ से चलिए बिल्कुल यहाँ पर समझ में आएगा अब यहाँ पर देख लिजे क्या क्या दे रखा है ध्वानी तरंग का वेग यहाँ पर क्या रखा है ध्वानी का वेग अब वेग को हम लोग किस से सुचित करते हैं बाबू तो वेग को हम लोग भी से सुचित करते हैं कितना दे रखा है तो यहाँ आप दिख लिजे 330 मीटर प्राती सेकंड यह दे रखा है यहाँ तक आप को समझने आगे है ध्वानी का वेग पहले जो दिया है वो लिखिए 330 मीटर प्राथी से गणी ये ध्वनी का विग दे रखा है अब तरंग दर्द यहाँ पे पूछा गया है कि तरंग दर्द कितना दे रखा है तो 0.0 दे रखा है क्या तो तरंग दर्द तो यहाँ दिखें यहाँ पे लिख दीजेगा तरंग दर्द यानि तरंग दर्द को हम लोग किस से सुचित करते हैं लेमडा से और यह कितना दे रखा है 1.0 और कितना दे रखा है यहाँ पे 1.0 मिटर तो अब यहाँ पे हमको क्या पूछा गया है आवरीती पूछा गया है देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है आवरी ग्याद करने के लिए आपको फर्मूला आना चाहिए तो इसका फर्मूला क्या होता है ये आप लोग याद कर लिजिए इसका फर्मूला होता है भी बाई लेमडा यहाँ पर दिखिए क्या होता है भी बटा लेमडा होता है इसका फर्मूला आवरिती का फर्मूला भी बटा lambda कमान कितना है यहाँ पर देख लिजे lambda कमान कितना दे रखा है यहाँ पर देख लिजे lambda यहाँ पर दे रखा है 1 अब यहाँ पर देखिए क्या दे रखा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए 330 बटा यह 1 हो गया मीटर यहाँ आप देखिए inverse 1 और यहाँ पर क्या हो जाएगा मीटर प्रतिस सेकेंड हो जाएगा और यहीं इसका answer हो जाएगा और इसी परकारी यह question solve होता है एकदम आसाने बिल्कुल आपको क्या करना है सबसे पहले ध्वनी का वेग लिखना है तरंग दर्द लिखना है और किसे सुचित किया जाता है यह लिख दीजेगा उसके बास से आप रिती पूछाए फ्रिक्वेंसी इसका फर्मूला होता है बीस बाई लेमडा और यहाँ आप देखिए भी का मान रखिए लेमडा का मान रखिए तो संयुक्त करने पर समयोजन में फोकस दूरी क्या होगी अब यहाँ पर हमको छमता दे रखा यानि डी का मान दे रखा है छमता दे रखा है अब फोकस दूरी ग्याद करना है तो इसको कैसे सोल्व किया जाता है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि अगर आपको छमता दे रखा हो तो आप लोग यहाँ आप देखिए फोकस दूरी कैसे ग्याद करेंगे तो बबु छमता क्या होता है पहला दे रखा है हमारा D1 छमता को D से सुचित करते है D1 हमारा दे रखा है माइनस पंदरा और D2 क्या दे रखा है बबु हमारा पलास पंदरा दे रखा है अब इसको एड करेंगे अगर हम लोग D1 प्लस D2 एड करेंगे D1 प्लस D2 एड करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा माइनस पंदरा और पलास यहाँ पर 5 अब क्या हो जाएगा बबु हमाँ यहाँ पर के-15 है न तुक हो जाएगा हमारा माइनस 10 डाइब्टर यानि इसका सञयोजन कितना निकल गया पाभू माइनस 10 डाइब्टर निकल गया यह आप लोग याद रखिएगा क्या होगा यहां पर माइनस दस हो जाएगा यह आप लोग अच्छी तरीके से याद कर लिजेगा चलिए अब यहां पर आते हैं अगले नंबर कुश्टन पर देखिए यहां पर स्वर्य यहां पर देखिए इसका हमको फोकस दूरी निकलना तो कैसे निकलेगा च्छामता बराबर होता है एक बटा यहां पर देखिए एक यानि सो बटा यहां पर क्या होता है एफ होता है यहां पर देखिए च्छामता जैसे हमारा दे रखा है माइनस दस डाई अप्टर और यहां पर क्या दे रखा है सो और फोकस दूरी हमको ग्याद करना है तो यहा यहां पर क्या होगा ऐसे हैं तो यहां पर देखे उससे पहले यहां पर असान तरीके बता देते हैं यहां पर देखे ऐसे हो जाएगा यहां पर मालेजे कुछ भी नहीं है एक हो जाएगा तो हमारा फोकस दूरी बराबर क्या होगा फोकस दूरी बराबर हो जाएगा सो बटा यहाँ पे हो जाएगा हमारा चमता यहाँ पे क्या हो जाएगा 100 बटा यहाँ पे हमारा हो जाएगा चमता ऐसे लिख सकते हैं इसको यहाँ आप देखें एफ बराबर क्या हो जाएगा इसको कैसी गुड़ा करेंगे तो एफ बराबर क्या हो जाएगा 100 बटा हमारा छमता हो जाएगा तो 100 पहले से दिया है 100 और यहाँ आप देखे हैं हमको क्या करना है छमता इसका यानि डाय अप्टर छमता कितना दे रहा है? माइनस 10 दे रहा है अब इसको कटा दीजेगा तो कितना निकल के आएगा? तो बाबो मस् तो इसका छमता दे रहा है माइनस 15 और प्लस पाग दोनों के एड करेंगे क्या होगा तो माइनस 10 आएगा इसको इसको एड करेंगे तो देखिए यहाँ पे माइनस 10 आएगा अब यहाँ दीए छमता का सुत्र क्या होता है छमता बराबर हम पिछले question में पड़े हैं कि छमता पराबर होता है 100 बटा एफ तो यहाँ दीख लिए अगर हम लोग यहाँ पे नीचे एक दे देते हैं और कैंची गुणा करते हैं तो एफ बराबर हम लिख सकते हैं 6 बटा छमता तो हमको focus दूरी निकालना है तो focus दूरी उपर में 100 है तो 100 और चमता हम कितना निकाले हैं द ही आ रहा है जल्दी से जल्दी सभी स्टूडेंट बताइए और बहुत ही मज़ेदार कलास से बहुत ज्यादा महत्पूर्ण कलास से चलिए अगला कुश्चन देखते हैं यहां पर कि दो परकास तरंगों का यहां पर पूछा गया है कि अनुपात अगर 81 अनुपात 9 हो तो पयाम का अनुपात क्या होगा बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है बहुत ज्यादा महत्पूर्ण है सभी बतचीज का अंसर दे दीजे चलिए यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि दो तरंगों का परकास यानि आईवन आईटू से सुचित करते हैं यहां पर देख जे फ़िचा अब यहां पर पूछा गया है कि उनके आयामों का किल अनुपात कितना होगा तो आयामों का अनुपात हम कैसे निकालेंगे तो इसका सुत्र होता है बाबु क्या एओ उटेंवन बता इटू इसकल टू कितना होता है रूट अंडर आईवन बता आईटू आपको याद करना पड़ेगा यह किसका वर्गून निकलेगा तो, नौ अनुपात कितना होजाएगा, यहीं हमारा क्या होजाएगा आंसर होजाएगा और इसी परकार बभू इसको सोल्व करते, तो इतना बबु बताईए आपको समझ में आया की नहीं आया, ऐसे नुमेरिकल आपको बनाने आ गया की नहीं आया, अगर आ गया तो सभी बच्चे एक बार लाइक किजिए, सभी बच्चे एक बार सब्सक्राइब कर दिजिए चैनल को, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कि जिए निकालिएगा 9 पद साथ आई जागा तो चलिए बबु नुमेरिकल इतना ही रहने देते हैं फिर अगले वीडियो में इसका अगला नुमेरिकल करेंगे हैं उससे पर ले आप लोग क्या किजिए बबु वीडियो को लाइक नहीं किए कर दिजेगा और चैनल को सब्सक् जाके ओनलाइन टेस्ट दे जीजे तो थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं ऐसे अगली क्लास में आप लोग अपना ध्यान रखिये मन लगागे पढ़ाई किजिए टेक क्यार एंड बाई